अगला अलंकार लेके चलते हैं अर्थालंकार में उत्प्रेक्षा अलंकार। उत्प्रेक्षा अलंकार कहाँ होता है? अब तक तो अपन रूपक अलंकार में उपमेय के ऊपर उपमान का आरोप कर रहे थे। अब एक उपमेय में दूसरे उपमान की संभावना व्यक्त की जाती है, यानी उपमेय में उपमान की संभावना जहां पर व्यक्त होती है वहां होता है उत्प्रेक्षा अलंकार। तो इसकी परिभाषा पढ़ते हैं, जब उपमेय में उपमान से भिन्नता होते हुए भी, यानी दोनों अलग-अलग होते हैं, उपमेय भी अलग होता है और उपमान भी अलग होता है, तो उपमेय और उपमान में भिन्नता होते हुए भी जब संभावना व्यक्त की जाए, संभावनाओं को प्रकट किया जाए, अर्थात एक वस्तु में दूसरी वस्तु की केवल संभावना व्यक्त की जाती है, वहां उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। ठीक है, तो ये होता है उत्प्रेक्षा अलंकार, जहां पर एक वस्तु में दूसरी वस्तु की संभावना व्यक्त की जाती है। जैसे उदाहरण देखो, सोहत ओढ़े पीत पट श्याम सलोने गात, मनु नीलमणि सैल पर आतप प्रयो प्रभात। यहाँ पर कृष्ण को नीलमणि पर्वत और पीत पट को प्रातः काल का आतप बताया गया, यानी कि इस तरह से एक उपमेय में दूसरे उपमान, एक उपमेय में उपमान की संभावना व्यक्त हो रही है। ठीक है, समानता व्यक्त करने के लिए कुछ वाचक शब्द होते हैं उत्प्रेक्षा अलंकार के, जैसे मानो, मनो, मनु, एव, जानो, जनु, सा। सा वैसे उपमा अलंकार में भी होता है, लेकिन वो देखा जाता है कि उपमेय में उपमान की संभावना हो रही है या तुलना हो रही है। जहां संभावना हो रही है वहां उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। तो ये इसके वाचक शब्द होते हैं जिनसे हमें उत्प्रेक्षा पहचानने में बहुत सहायता मिलती है। जैसे मानो, मनो, मनुहु, इव, जानो, जनु, सा, ऐसे वाचक शब्द आते हैं। तो सीधा सा तरीका है, जनु मनु जानो मानो उसी उत्प्रेक्षा मानो। ठीक है, जनु मनु जानो मानो उसी उत्प्रेक्षा मानो। ये एक छोटी सी ट्रिक है जो उत्प्रेक्षा अलंकार की पहचान कराती है। जैसे पहला उदाहरण देखो, अंबर में तारे मानो मोती अनगिन हैं। ठीक है, यहाँ पर भी मानो आ गया। अब देखो ये मानो जो है यही हमें उत्प्रेक्षा अलंकार की ओर संकेत करता है। तो देखो इस उदाहरण में मानो, ठीक है, अंबर में तारे तारे मानो मोती अनगिन है, तो यहाँ पर ये अंबर उपमेय है और मोती यहाँ पर उपमान है, तो उपमेय में उपमान की संभावना व्यक्त हो रही है। इसी तरह नेत्र मानो कमल है, तो यहाँ पर नेत्र तो क्या हो गया उपमेय और कमल क्या हो गया उपमान। तो इस तरह से एक उपमेय में दूसरे उपमान की संभावना व्यक्त हो रही है, इसलिए यहाँ पर उपमा और उत्प्रेक्षा अलंकार है। तो सीधी सी बात है, जनो मनो जानो मानो जहाँ पर आ जाते हैं ऐसे वाचक शब्द वहाँ उत्प्रेक्षा अलंकार होता है।